नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं Master Video Official. और अभी ntpc CBT 2 में जो भी एग्ज़ाम हुआ है, कुल 15 शिफ्ट हुआ, लेवल 5 का, लेवल 3 और लेवल 2 का। इसमें जो भी प्रश्न science के आए हैं उसको अभी हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। संभवतः सभी शिफ्ट में 4 से 5 जो प्रश्न थे वो science के थे, तो देख लेते हैं क्योंकि वो आगे एग्जाम में आपको काफ़ी हेल्प करेगा। इससे पहले बता दें कि अगर आप अभी तक ऑफलाइन एग्जाम सेट मार रहे हो तो ऑनलाइन पे आ जाओ, इसके लिए टेक्स्ट बुक सबसे बेहतर है। आपको यहाँ पे जो प्रैक्टिस सेट मिलेगा वो साल भर का भी है, 18 महीने का भी है, लाइफ टाइम भी है, सब टाइप का है, तो आप ये परचेज कर सकते हो। और यहाँ पे काफ़ी अधिक स्टूडेंट हैं जो भी एग्ज़ाम देंगे, संभवतः यहाँ पे 4 से 5 लाख स्टूडेंट जो है group d में एग्ज़ाम दे रहे हैं, तो काफ़ी अधिक स्टूडेंट है। और अगर आप MVO code use करोगे 10% का Discount मिलेगा और अमेजन से 50% का जो Cashback है वो आपके वैलेट में मिलेगा अगर आप अमेजन से परचेज करते हो। कहीं भी कोई भी दिक्कत हो तो नंबर होता है इसका, 10 बजे से लेकर 7 बजे शाम तक कॉल करोगे तो आपको सहायता किया जाएगा। तो सबका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, एक बार विजिट कर लीजिएगा। पहले लेवल 5 होगा, फिर लेवल 3 होगा, फिर लेवल 2 है, वैसे दिया गया है। और साथ ही ये जो पीडीएफ है वो Telegram ग्रुप पे मिल जाएगा, इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो यहाँ प्रश्न है अपना पहला, प्राणियों के जनन अंग नर और मादा युग्मक उत्पन्न करते हैं। नर और मादा युग्मक उत्पन्न करता है जो संलयित होकर क्या बनाता है उसे कहते हैं जायगोट, युग्मनज कहते हैं, युग्मनज। निम्नलिखित में से कौन सा जीवित जीवाश्म वृक्ष का उदाहरण है? जीवाश्म वो होता है जब कोई भी पदार्थ सर गल जाए हाई टेम्परेचर के कारण, मतलब वो सर गल जाए तो उसे ही कहते हैं जीवाश्म। मेनली वो मरा ही होता है संभवतः सभी जीवाश्म। लेकिन यहाँ पे कौन सा जीवित जीवाश्म है तो वह है ginkgo biloba, ginkgo biloba, option number D. जीवित जीवाश्म वृक्ष कौन सा है? Ginkgo biloba. और जीवाश्म का आयु हम किससे पता करते हैं? तो कार्बन डेटिंग से, कार्बन डेटिंग। किस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया में फेरस सल्फेट के क्रिस्टल गर्म करने पर पानी मुक्त करता है और क्रिस्टल का रंग हल्के हरे रंग से सफ़ेद में बदल जाता है? हल्का हरा रंग होता है फिर वो सफ़ेद में बदल जाता है, साथ ही वो पानी मुक्त भी करता है। तो ये है वियोजन अभिक्रिया, डाइकम्पोजिशन रिएक्शन, डिकम्पोजिशन रिएक्शन, वायोजन अभिक्रिया, जिसके अंतर्गत क्या होता है, जो फेरस सल्फेट का क्रिस्टल होता है उसको गर्म करने पर पानी मुक्त होता है और हरा रंग जो है वो सफ़ेद में कन्वर्ट हो जाता है। ये क्या है? डिकम्पोजिशन रिएक्शन, वायोजन अभिक्रिया। साथ ही यही बता दें कि ये मकसद ये नहीं कि आप ये प्रश्न बस याद कर लो, इससे आपको ये पैटर्न भी याद पता चलेगा कि science के प्रश्न अब कितने हार्ड आ रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग पढ़ाई भी करना है। साथ ही हम जो भी एग्जाम में पूछा गया प्रश्न अलग टॉपिक जैसे हिस्ट्री का होगा, ज्योग्राफी का होगा, पर एक टॉपिक ऐसे ही कंप्लीट कर लेंगे।
तीव्र परिवर्तनों में से होने वाले रेशम के कीड़े और मेढकों के लार्वा के वयस्कों में रूपांतरण को क्या कहा जाता है? उसे हम कहते हैं कायांतरण, मेटामॉर्फस। जहाँ भी कुछ चेंजेज होता है, जैसे मेटामॉर्फस रॉक होता है, चेंज होता है, तो वही हुआ कायांतरण। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही था। दुर्बलता मंडल जो एस्थेनोस्फीयर होता है वो किसका भाग होता है? भूप्रवार का। भूप्रवार, दुर्बलता मंडल जो है वो किसका भाग होता है? भूप्रवार का। निम्नलिखित में से किसे भूख हार्मोन कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे, थोड़ा जूम कर देते हैं इसको, निम्नलिखित में से किसे भूख हार्मोन कहा जाता है क्योंकि यह भूख को उत्तेजित करता है, भोजन का सेवन बढ़ाता है और वसा के भंडारण में वृद्धि करता है? घ्रेलिन। घ्रेलिन कौन सा भूख हार्मोन है जो भूख को उत्तेजित करता है, भोजन के सेवन को बढ़ाता है और वसा के भंडारण में वृद्धि करता है? वो है घ्रेलिन। आगे प्रश्न है, अम्लों में से, यहाँ पे अम्ल दिया गया है, सबसे दुर्बलतम एसिड कौन सा है, सबसे कमजोर अम्ल कौन सा है? तो वह एसिटिक एसिड। एसिटिक एसिड सबसे दुर्बल है। हरित क्रांति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो यहाँ पे तीन कथन सही है। यहाँ पे लिखा है कि निवेश को घटाता है, ऐसा कुछ नहीं है, ये गलत है। सही क्या सब है? इसके द्वारा खाद और कीटनाशकों की आवश्यकता होती है, इससे फसल की पैदावार में वृद्धि होती है, इसमें अधिक उपज देने वाली किस्मों के बीजों का उपयोग किया जाता है। तो ये सब हरित क्रांति से होता है। हरित क्रांति आया कब था? उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में। प्रश्न है, सुनामी का विनाशकारी रूप, जिसे भूकंप समुद्री लहर भी कहते हैं, मतलब समुद्र के अंदर जो भूकंप आ जाता है, तो सामान्यतः यह डैश वाले भूकंप के कारण उत्पन्न होता है, तो वो सात दशमलव पाँच रिएक्टर से कम होता है, सात दशमलव पाँच रिएक्टर से कम होता है, ठीक ना। तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे चार सही था। यही सेम प्रश्न शायद यूपीएसआई में भी पूछा गया था और एक दो बार ये प्रश्न और आया हुआ है। मतलब सुनामी जो आता है कई कारणों से आता है और उसमें भी एक कारण होता है कि पानी के अंदर जो भूकंप होता है, तो वो भूकंप अगर सात दशमलव पाँच रिएक्टर के आसपास का होगा तभी वो सुनामी प्रबल मतलब प्रभावकारी होता है, विनाशकारी होता है। तो ये सात दशमलव पाँच रिएक्टर के आसपास का ऑप्शन टिक करना होता है। कुछ कुछ प्रश्न ज्योग्राफी के हैं पर फिर भी वो फिजिक्स में आ जाता है। गुरुत्वाकर्षण के प्रत्यक्ष प्रभाव के कारण चट्टानों और भूमि के कणों के अपने मूल स्थान से हटकर किसी निचले स्थान पर एकत्र होने की क्रिया क्या कहलाती है? मृदा विसर्पण, सॉइल क्रीप। गुरुत्वाकर्षण के प्रत्यक्ष प्रभाव के कारण चट्टानों और भूमि के कणों की अपनी मूल स्थान से हटकर निचले स्थान पर एकत्र होना, यह कहलाता है, माफ कीजिएगा, बृहद क्षरण है, मास वेस्टिंग है। मैं ये गलत कर दिया, बृहद क्षरण, mass wasting, option number B यहाँ सही था। मैग्नियोलियोफाइटा, मैग्नोलियोफाइटा पुष्पीय पादप होते हैं जिन्हें डैश भी कहा जाता है, जिन्हें एंजियोस्पर्म्स भी कहा जाता है, एंजियोस्पर्म्स।
मैग्नोलियोफाइटा को एंजियोस्पर्म भी कहा जाता है। ये एक पुष्पीय पादप होता है। ऑप्शन नंबर चार। अगला प्रश्न है, सैंतीस डिग्री सेल्सियस लगभग तापमान बराबर होता है, मतलब फ़ारेनहाइट में उसको कन्वर्ट करना है तो इसका फार्मूला क्या होता है? फ़ारेनहाइट बराबर नौ बटे पाँच, फिर सेल्सियस यहाँ पे होता है मल्टीप्लाई में, तो सैंतीस और फिर इसमें बत्तीस जोड़ देना है। तो इसको अगर आप कट करोगे पाँच से तो करीब सात के आसपास जाएगा, नौ सत्ते तिरसठ प्लस बत्तीस यानी पंचानवे। अच्छा, सब उसी के ऑप्शन आसपास है, तो सही से आपको ये डिवाइड देना होगा। जैसे कि मल्टीप्लाई करें तो नौ को सात से करेंगे तो सिक्सटी थ्री, सिक्स बच रहा है ट्वेंटी सेवन और six thirty three by six. छः से कट करेंगे, छः को पाँच से करेंगे तो ये सॉरी पाँच है नहीं यहाँ पे, तो यहाँ पे छः हो जाएगा, फिर यहाँ पे छः पॉइंट छः और ये बत्तीस इसमें ऐड कर देना है, तो नाइन एट पॉइंट सिक्स। तो ये ऑप्शन नंबर चार यहाँ पे सही हो जाएगा। याद रखिएगा नाइन बाय फाइव सी और प्लस थर्टी टू ये होता है फ़ारेनहाइट बराबर। अगर डायरेक्ट मतलब सी बराबर पूछ दे तो एफ माइनस थर्टी टू कर देना है और ये फाइव ऊपर चला जाएगा और नीचे में नाइन आ जाएगा, तो ये ऐसे हो जाएगा। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में निम्नलिखित में से किस कोशिकांग को आत्महत्या का थैली कहा जाता है? यूकैरियोटिक कोशिकाओं में ये क्या हो जाएगा? लाइसोसोम। लाइसोसोम। नमक का अनुभार लगभग कितना होता है? तो ये अंठावन जी पर मोल, अंठावन, यहाँ पे आंसर चार। निम्नलिखित में से कौन सा एसआई मात्रक नहीं है? एसआई मात्रक इसमें से कौन सा नहीं है? तो कैलोरी नहीं था, जबकि एम्पियर न्यूटन ओम तो है ही, तो कैलोरी यहाँ आंसर था। निम्नलिखित में से कौन सी एक रसायन उपक्षय प्रक्रिया नहीं है? उपक्षय प्रक्रिया इसमें से तापीय प्रसार नहीं है, उपक्षय प्रक्रिया, जबकि ऑक्सीकरण, कार्बनीकरण और जलयोजन उपक्षय प्रक्रिया है। निम्न में से कौन सी गुद्देदार पादपों की विशेषता नहीं है? तो गुद्देदार पादप इसमें पत्तियां नहीं होती, पत्तियां नहीं होती, जड़ होता है, तना होता है, जलाभाव से जिसको जाइलम होता है वो भी होता है, तो पत्तियां नहीं होती। आगे दिए गए विकल्पों में से उस विकल्प का चयन कीजिए जो ओजोन अवक्षय के दीर्घकालीन प्रभावों में सूचीबद्ध नहीं है। मतलब ओजोन अवक्षय होगा उससे नहीं होगा। मनुष्य के ऑक्सीजन उपभोग की मात्रा में वृद्धि, ये तो नहीं होगा। त्वचा कैंसर हो सकता है, स्थलीय पादपों की कम वृद्धि हो सकता है और जलीय जंतुओं का अपेक्षाकृत कम उत्पादन, तो ये सब ओजोन के अवक्षय से हो सकता है। तो यहाँ पे आंसर यस का एक था। मानव रक्त का तरल भाग जिसे डैश कहा जाता है, जल, लवण और प्रोटीन का बना होता है, तो प्लाज्मा। प्लाज्मा जो किसका बना होता है? जल, लवण और प्रोटीन का, तो प्लाज्मा यहाँ आंसर था।
ये हालांकि science का नहीं है पर देख लीजिए इसको। शिशु मृत्यु दर किसी शिशु के डैश जन्मदिन के पहले वाली मृत्यु, मतलब कोई अगर शिशु एक वर्ष का होता है उससे पहले अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसे शिशु मृत्यु दर में काउंट किया जाता है। क्लियर? तो ये लिखा है पहला जन्मदिन, मतलब एक साल से पहले अगर किसी बच्चे का मृत्यु हो गया तो वो शिशु मृत्यु दर में काउंट होगा, वही दिया गया था, तो पहला यहाँ पे आंसर है। ये प्रश्न आपका जनगणना से हुआ, जनगणना से भी हर शिफ्ट में दो प्रश्न आए हुए थे। किस उपकरण का उपयोग वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए किया जाता है? बैरोमीटर, बैरोमीटर। किसी आहारी घटक की प्रति ग्राम मात्रा मनुष्य में अधिकतम ऊर्जा प्रदान करता है, मतलब सबसे अधिक ऊर्जा जो होता है कौन प्रदान करता है? फैट, फैट। जब इंस्टेंट एनर्जी की बात हो, तुरंत एनर्जी, तब कार्बोहाइड्रेट, लेकिन सबसे अधिक एनर्जी जो होता है वो फैट देता है। तो आंसर यहाँ पे चार। निम्नलिखित में से कौन सी उत्कृष्ट गैस नोबेल गैस है? तो हीलियम, आर्गन, क्रिप्टन, ज़ेनॉन, रेडॉन ये सब है, तो यहाँ पे हीलियम। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व मानव रक्त के हेम का भाग है? ये हीमोग्लोबिन जो है आयरन, आयरन लोहा। डेंगू किसके कारण होता है? तो डेंगू होता है विषाणु के कारण, वायरस के कारण। देखो ये जिनका है गलत मारे हुए, कवक मारे हुए हैं, तो आसान प्रश्न भी कभी-कभी डुबाता है। निम्नलिखित में से मुख्यतः किसका उपयोग फोटोवोल्टिक सेल बनाने में किया जाता है? तो वो होता है सिलिकॉन का, ऐसा है सिलिकॉन। डाइस एक निष्क्रिय दो टर्मिनल वाला विद्युतीय घटक है जो परिपथ अवयव के रूप में वैद्युत प्रतिरोध आरोपित करता है, प्रतिरोध रेसिस्टर, जिसका मात्रक क्या था, ऐसा यूनिट क्या था, ओम था। प्रतिरोध एक निष्क्रिय दो टर्मिनल वाला विद्युतीय घटक है जो परिपथ अवयव के रूप में वैद्युतीय परिपथ आरोपित करता है, प्रतिरोध। एक सामान्य मनुष्य में कितने लिंग गुणसूत्र होते हैं? तो लिंग वाला जो होता है वो दो ही होता है, दो। जो तेईस जोड़ा होता है ना, लास्ट वाला जोड़ा जो होता है वो जैसे छियालीस हुआ तो पैंतालीस और छियालीस, ये दोनों जो होता है वो लिंग गुणसूत्र होता है। द्रव्य में पूर्णतः या आंशिक रूप से डूबे हुए किसी पिंड पर ऊपर की ओर जो उत्प्लावन बल लगता है, पिंड द्वारा विस्थापित द्रव्य के भार के बराबर होता है। यह कथन किसका है? यह आर्किमिडीज के सिद्धांत का। आर्किमिडीज का सिद्धांत, जो उत्प्लावन बल से रिलेटेड आर्किमिडीज का सिद्धांत है। कौन सा इसमें से शंकुधारी वृक्ष नहीं है? तो जेट्रोफा नहीं है, जबकि देवदार, चीर, स्प्रूस ये सब शंकुधारी वृक्ष है। जेट्रोफा यहाँ पे आंसर था। निम्नलिखित में से कौन सा धातु समूह इतना मृदु होता है कि इसे आप चाकू से भी काट सकते हैं? इसका घनत्व कम और गलनांक निम्न होता है। तो सोडियम, पोटासियम, साथ ही lithium, lithium sodium potassium, lithium sodium potassium, जिसे चाकू से काट सकते हैं और जिसका घनत्व और गलनांक दोनों कम होता है। आगे यदि इसमें से कौन सा निष्क्रिय गैस या तत्व है? निष्क्रिय, एन ई, निष्क्रिय। विद्युत प्रतिरोध का मात्रक क्या होता है? ओम होता है। विद्युत प्रतिरोध का मात्रक ओम।
डैश द्वारा दाब प्रवणता बल के संतुलित होने पर भूस्थैतिक प्रवाह की स्थिति बनती है। कोरियोलिस बल, कोरियोलिस बल इसके द्वारा दाब प्रवणता बल के संतुलित होने पर भूस्थैतिक प्रवाह की स्थिति बनती है। आंसर यहाँ पे कोरियोलिस फोर्स। इसमें से कौन सा अधात्विक खनिज का उदाहरण है? अधात्विक खनिज चूना पत्थर। अधात्विक खनिज का उदाहरण चूना पत्थर। निम्नलिखित में से किस अयस्क में सबसे अधिक आयरन पाया जाता है? हेमाटाइट में। हेमाटाइट में सबसे अधिक आयरन पाया जाता है।